मेरे नाम है वैभफ और आप लोग देख रहे हैं केरियर मित्रा के यूट्यूब चैनल को दोस्तों यहाँ पर हम लोग महेश वर्णवाल की बुक का जो चैप्टर नंबर टेन है उसको देख रहे हैं जिसमें अभी तक जो हमने कवर अप किया है वो है माउंटेन्स तो अलग अलग तरीके के जो माउंटेन्स हैं उनको हम लोग कवर अप कर चुके हैं प्रीविएस वीडियो उसको देखने के लिए आप लोग सिंपल प्लेलिस्ट में जाईएगा वहाँ पर आपको प्रीविएस वीडियो मिल जाएंगे पार्ट वन जो है चैप्टर टैन का वो अल् हम भू सन्नती यानि की जियो सिंकलाइन के बारे में पढ़ेंगे इसके अलावा यहाँ पर जो हम देखने वाले हैं कि अलग अलग जो सिध्धान्त हैं परवत निर्मान के वो किस-किस विद्वान ने दिये हैं इनको हम लोग देखेंगे इसके अलावा प्लेटी यानि की पठार को हम देखने वाले हैं ठीक है चलिए शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को थोड़ा सा यहाँ पर पेशेंस बना के रखिएगा क्योंकि आराम आराम से पढ़ेंगे बड़ा मतलब important topics हैं यह चलिए सबसे पहले हैं पर हम बात करते हैं भू सन्नती या फिर जियो सिं मतलब एक जलिए भाग इस तरीके का होगा जो कि उतला होगा सकरा होगा और लंबा होगा इन में तल छटिए निशेप यानि कि जो डिपॉजिट्स हैं तल के साथ में उसके साथ साथ तली में धसाव होता है यानि कि डिपॉजिट होगा तली में और तली जो कि उसमें धसा वो है मतलब water body है और यह जो है यहां पर deposits है ठीक है अभी जो हमारी definition थी उसके according क्या था कि यह जो पूरा जल का भाग होगा वो कैसा होगा सकरा होगा लंबा होगा और इसमें जो तलचटी है यहां पर deposits होगा तो यह जो आप देख रहो यह पूरा deposits है ठीक है और water कैसा होगा उतला होगा यह definition है किसकी geosyncline की जादे तर जो fold mountains है वो इसी की वज़े से बने जब land दो साइट से बीच में suppress करती है और यहां पर क्या है deposits है तो धीरे धीरे यहां से पानी हटेगा और यह जो है deposits उपर बढ़ना start हो जाएंगे मतलब उपर की दिशा में ठीक है इसी तरीक या फिर वलित परवतों का जो व्याख्या करी गई है किस तरीके से fold mountains बने हैं वो व्याख्या जो है भू सन्नती यानि कि geosyncline जो संकल्पना है उसके बेस पर करी गई है या फिर हम कह सकते हैं कि मोड़दार और वलित परवतों की व्याख्या के क्रम में भू सन्नती संकल्पना का विकास हुआ यानि कि geosyncline जो theory है इसको दिया गया है अब यहाँ पर दो geologist थे एक हाल एक है डाना इन्हों ने इस दिशा में सबसे पहला प्रयास किया परंतु एक सिधान्त के रूप में इस संकल्पना का जो प्रतिपादन है वो सबसे पहले किस ने करा hog ने करा सो geosyncline जो संकल्पना है इससे कौन-कौन associated रहे हैं geologist तो उसमें आपके हाल है डाना है इन्हों ने सबसे पहले प्रयास किया बट एक सिधान्त के रूप में किस ने बताया वो है आपके hog चलो आगे देखते हैं भू सन्नतियों का परवत निर्मान के संब्द होने के कार कोबर ने भू सन्नतियां जो है इनको क्या बोला है परवतों का पालना बोला है और जो परवत निर्मानक भू सन्नति सिधान थे वो किस ने दिया कोबर ने दिया चलो इसके बाद आगे हम देखें कि कोबर के अनुसार टेथिस भू सन्नति के अवसादों के वलन से यानि कि fold से हिमाले परवत की श्रीणियों का निर्माड हुए जो मैंने अभी आपको बताया था कि जो हिमाले परवत है ये कैसे बना ये बना आपका भू सन्नती के थुरू ही बना मतलब पहले यहां पर क्या था हिमाले की जगा पानी भरा हुआ था दोनों साइट से जब इंडियन प्लेट ने यूरेशिन प्लेट की तरफ सरकना शुरू करा और बीज में जो पानी बरा हुआ था इसमें यहां पर पूरा अवसात याने की सेडिमेंट्स थे उपर उतला पानी था तो ये धीरे धीरे उपर बढ़ना शुरू हुआ और यही हमारा हिमाले है जो हम देखते हैं आज की डेट में हिमाले अन रेंजिस और इनकी हाइट अभी भी बढ़ती चली जा रही है इंडियन प्लेट जो है वो यूरेशिन प्लेट को यह दिये किसने कौन से सैंटिस्ट इफ जिओलोजिस्ट जिन्होंने इस सिध्धान्त दिया अब यहाँ पर ना सिर्फ हम इसको देखने वाले हैं बलकि हम इसको याद भी करने वाले है अगर आपने कभी देखा हो कि पानी के उपर जो गोबर तैरता है अगर यह पानी का तल है सतय है सोरी ठीक है तो यहाँ पर अगर गोबर यह तैर रहा है तो धीरे धीरे यह एक दूसरे की तरफ मूव करना शुरू करता है यानि कि वो एक दूसरे को प्रेस भी करेगा ठीक है जब टकराएगा तो एक दूसरे को प्रेस करता हुआ जाएगा सो गोबर से आपको कोबर याद रखना है जब आप मैंने यहाँ पर यह बोला कि इस तरीके से एक दूसरे को प्रेस कर रहा है लेट मीज दो लेंड है जो एक दूसरे की तरफ मूववान कर रही है अगर हमसे गोबर को लेंड समझ ले तो यहां पर जो बीच में अवसाद होगा वो धीरे धीरे उपर बढ़ना शुरू करेगा और यहां से फोल्ड माउंटेंस बनेगा तो इस तरीके से परवत निर्मान कि आपक lot की जय आखा है की जेпервых केद्वारा दिया गया कैसे याद रहेगा है हम तेंपरे चर वह धीरे गाते तो आपने अपने ध्ल्य गोजा हों तो सफ्रीज में क्या होता है तेंप्रेचर को कम रिया जाता है है मतलब कि फ्रीज का रिलेशन क hypothesis तो यहां पर जो देंपस क जब मैं आपर Fisland की बात कर रहा हुँ तो डेली लाइफ में क्या होता है डेली लाइफ में आप अलग अलग जगा पर मतलब ऐसा होता है कि अब कभी कभी आपके जबान फिसल जाती है अब ही इलेक्शन होए तो इलेक्शन में आपने काफी कुछ ऐसा देखा भी होगा कि जो अलग-अलग नहीं ता थे कहीं ना कहीं, कुछ ना कुछ बोलना है, कई बाँ उनकी जबान फिसल लई है, तो डेली होता है ये, ठीक है, तो इस तरीके से जैसे ही आप देखो कि महादीपिये फिसलन सिद्धान्त, तो फिसलन से आप याद रख सकते हो डेली, ठीक है, इसके पर सिंपल वेग याद रख लो, ठीक है, वेगनर में वेग याद रख लो, और महादीपिये फिसलन सिद्धान्त में वेग याद रख लो, आपने फिसिक्स में चाल और वेग के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, एक सदेश है, एक अदेश है, तो वेग में हमेशा क्या हो अगर आप घर में रह रहे हो तो एक दूसरे को आपको सहन करना पड़ता है अगर मैं यहां से बाह टा दू तो यह क्या हो जागा आपका सहन हो जागा तो घर के अंदर यानि कि होम के अंदर जवाब रहोगे तो एक दूसरे को आपको मतलब सहन करना पड़ेगा इस तरीके से से आप समवहन तरंग सिध्धान्थ को हो Umz के त्रू याद रख सकते हैं इसके बाद radio activity सिध्धान्थ की बात करें सो ये radio एक्टिविटी सिध्धान्थ किसका है जॉली का है पुराने जवाने में अगर हम बात करें जब रेडियो चलते थे तो इक company थी जॉली company तो जॉली company के radio बहुत famous हुआ करते थे और ये सारी चीजे मतलब factual है मैं ऐसा नहीं कि मैं अपनी तर से बना रहा हूँ जॉली वाकई एक radio company थी तो यहाँ पर radio activity सिध्धान को आप जॉली से याद रख सकते हैं इसके बाद next आपका है plate विवर्तनिक सिध्धान याने की plate tectonics theory अब ये Harry Hess, McKenzie, Parker और Morgan इनके द्वारा दिया गया है तो इसको तो आप as it is याद रखो इसके लिए कोई trick बनाने की शायद जरूरत भी नहीं है ठीक है इसके बाद next हमारा आता है पठार याने की plateau तो exactly plateau है क्या तो अगर हम देखें प्रत्वी की सतय पर आपको mountains देखेंगे mountains के बाद जो दूसरा heighted मतलब land form मिलेगा वो क्या है आपका plateau याने की पठार तो ये प्रत्वी पर दुत्यक करम के उच्चावच है तथा प्रत्वी के एक तिहाई भाग पर अपना विस्थार रखते हैं पठार वह उच्च भूमी है याने की highland है जिसका कोई एक धाल आसपास के इलाकों से अधिक उचा तथा खड़े धाल वाला हो अब यहाँ पर इस image को देखो गया तो आप exactly समझ जाओ के plateau क्या है तो प्लेटियू के अपने बात क्या करी कि आसपास की जो जमीन होगी उससे काफी उपर होगा और एक इसका जो किनारा है वो कैसा होगा तीवर ढ़ाल वाला होगा तो यह जो आप देख रहो इस तरीके से यह है आपका क्या प्लेटियू चलो इसके बाद आगे हम बात करें तो प्लेटियू यानि की पठार का और जो इंपॉर्टेंट फीचर से वो क्या है कि उसका जो शिखर है या फिर जो उपरी भाग है कैसा होगा सपार्ट होगा और चप्टा होगा पठार के निर्धारन में उचाई से अधिक महत हो उसके शिखर का चप्टा होना है अचा एक चीज़ यहाँ पर बताए महेश वर्णवाल की जो बुक है उसके पीडियेफ को एक्जेकली मैं नहीं पढ़ा रहा हूँ बट वो जो कंटेंट उसके अंदर दिया हुआ है एक्जेकली वही कंटेंट इस पीडियेफ के तुरू आप देख रहे हो अगर इस पीडियेफ को आप चाहते हो तो आप टेलिग्राम शेयल को जॉइन कर लेना उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है पर यह मैं आपको शेयर कर दूँगा चलिए इसके बाद आगे बाद होती है कि पठारों का वर्गी करण अब यह पहला जो वर्गी करना है यह उत्पत्ती के आधार पर है कि किस तरीके से पठार जो है वो डिवैलप हुआ उसका उत्पत्ती हुई अब इसमें है अंता परवतिय पठार अब जैसा इसका नाम है अंता परवतिय पठार यानि कि यह परवतों से घिरा हुआ होगा तो यह पठार जो है चारों ओर से परवतों से घिरे होते हैं यहाँ पर आप देख रहे हो कि यह दिया हुआ है एक image जिसमें दो साइड में क्या है mountain ranges है और बीच में क्या है inter-mountain plateau यानि कि परवतों से घिरा हुआ क्या एक plateau ठीक है चलो इसमें आगे देखते हैं भूपटल का जो सरवोच और सरवादिक विस्तरित और अत्यदिक जटिल पठार है वो इसी श्रेड़ी में आते हैं मतलब जो हमारी अर्थ है उस पे जो अलग-अलग पठार है जो प्लेटियू है जो मतलब वो सारे किसमें आते हैं इसी कैटिगरी में आते हैं जहां पर mountains जो पठार हो गया, कोलंबिया का पठार जो कि USA में है, मेक्सिको का पठार यह सारे इसके एक्जमपल हैं जो की दो मतलब चारों तरफ से mountains से घे उए हुए पठार हैं विश्व का सबसे ऊंचा पठार जो तिबबत का पठार है वो इस प्रकार के पठार का सबसे बढ़िया एक्जैम्पल है जो उत्तर में कुनलुन और दक्षिन में हिमाले परवतों से घिरा हुआ है मतलब चारों तरफ से वो क्या है mountain ranges से घिरा हुआ है कौन तिववत का पठार और दुनिया का ये सबसे उचा पठार है इसके बाद next category आती है ग्रीपद पठार जैसा इसका नाम है उस नाम से ही आप समझ सकते हो ग्रीपद पठार ग्री का मतलब होता है mountains तो mountains के जो foot range होते हैं वहाँ पर जो पठार develop हुआ है वो उसकी बात हम कर रहे हैं तो परवतों के आधार परिस्थित पठारों को ग्रीपद का परवत पठार कहा जाता है और ये एक और उच परवतों से घिरे होते हैं और दूसरी और ये सागर या मैदान से घिरे होते हैं अभी जो पहला हमने देखा इसमें हमने बात करी अंता परवत ये पठार की तो व इसके example की बात करें, तो pitman पठार जो की USA में है, pentagonia पठार जो की South America में है, तो ये इसके example है, इसके बाद next बात करते हैं, गुंबदाकार पठार की, तो भूपटल में वलन यानि की fold की जो क्रिया होती है, इसके द्वारा गुंबदाकार उत्थान के कारण जो होता है, वो इ ये सारे आपके गुंबदाकार पठार के example हैं, इसके बात next यहां पर आता है आपका महादीपिये पठार, सो महादीपिये पठार की बात करें, तो ये प्राया परवतिये भागों से दूर किंतु सागर्ये तटों पर मैदानों से घिरे होते हैं, यानि कि इनका mountains से कोई मतल नहीं है, mountains से बहुत दूर होंगे, लेकिन जो सागर के तट हैं, वहाँ पर ये मैदानों से घिरे होते हैं, और इनकी उत्पत्ती धरातल के उपर उठने, या फिर लावा के अपरिमत निशेप, यानि की deposits से होती है, ठीक है, तो इनकी उत्पत्ती है, वो धरातल या तो धर पर उठने, या फिर वहाँ पर लावा का deposit होगा, जिसकी वजह से वो पूरा प्लेट्यू बनेगा, और इन पठारों को shield भी कहा जाता है, एक्जामपल की बात करें, तो ये सापका Siberia shield, वाल्टिक या फेनो, सकेंडेविया shield, लारेशियन या फिर कैनेडियन shield और ब्राजी shield, ये उसके example है, तो इन शॉर्ट अगर हम बात करें, तो ये जो महादीप ये पठार है, इनका किसी भी चीज़ से मतलब नहीं होगा, परवतों से कोई मतलब नहीं होगा, ये सागर के तटके आसपास जो मैदान है, वहाँ पर ये develop होंगे, develop होने का reason क्या होगा, या तो व पर आता है अपका जॉला मुखी पठार, तो जॉला मुखी के निस्तरप्त लावा के जमाफ के कारण बने सपार्ट विस्तरित भूभाग को जॉला मुखी पठार कहते हैं, तो यहाँ पर सिंपल क्या बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है कि जो जॉला मुखी यानि की वॉलकेनों से लावा निकलेगा वो डिपॉजट होगा एक जगा और उसकी वजह से ये पूरा पठार बनेगा तो ऑवियस भी बात है क्या किलाएगा आपका जौला मुकी पठार इस से पहले वाला जो हमने देखा था इसमें हमने महाधी पिये पठार की बात करी ती दोनों म जो पठार हैं जो महाधी पिये पठार हैं वो परवतों से बहुत दूर हो रहेंगे अच्छा दरारी उद्भेदन इनकी उत्पत्ति का मुख कारण है यानि कि जो बीश में दरार पढ़ेगी जिसकी वज़े से वहां से लावा निकले का और लावा निकलने के बाद वहां पे डिपॉजेट्स होगा अच्छा एक्जाम्पिल क्या है दक्कन का लावा पठार कोलंबिया स्नेक पठार जो कहां पर है अब का यूएसे में चलो इसके बाद अभी तो हमने देखा कि उत्पत्ति के आधार पर जो पठार हैं अब हम बात कर रहें अपरदन चक्र के आध की बात कर रहे हैं तो जिस पर अपरदन की प्रिक्रिया अधिक सक्रिय होती है वो क्या है अपका तरौन पठार है एक्जाम्पिल क्या है कोलोराडो पठार जो की यूएसे में है और इदाखो पठार जो की यूएसे में है इसके बाद नेक्स आता है अपका प्रौन पठार के उच्चावच गिसकर प्राया समाप्त हो जाते हैं और पठार एक पेनी प्लेन के रूप में परिवर्तित हो जाता है इसका example के है मद राची का पठार जो कि आपका जीर्ण पठार का एक example है इसके बाद आगे बाद करें तो पुनर्यूवित पुनर्यूवनित पठार यान की जीर्ण वस्ता में था वो एकदम प्लेन हो गया था पुनहा उभार के कारण अधिक उचाई प्राप्त कर ले दुबारा से वो पठार जो है अपनी हाइट को एक्वायर कर ले तो इस तरीके का जो पठार है यह आपका पुनर्यूवनित पठार कहलाता है example कि है मिसौरी पठार जो कि आपका USA का है और राची का पार्ट पठार इसके बाद आगे बात करें हम पर यह काफी important list इसको जरूर याद रखिएगा यहां पर हम बात कर रहे हैं कि प्रमुक पठार और उनकी जो इस्तिती है कहां पर वो located है एशिया माइनर की बात करें टुर्की में है इ इसेटा पठार यह आपका आईबेरिया प्रायदीब जो की स्पेन का है यहां पर located है चिया पास पठार की बात करें साउथ मेक्सिको में है मेक्सिको पठार इसके नाम से ही पता चल लाए कि मेक्सिको में होगा अलासका और यूक्रान पठार की बात करें तो यह भी आपका कहां पर है सही उत्राज अमेरिका में कोलंबिया पठार यूएसे में ग्रेट बेसिन पठार ये भी कहां पर है आपका यूएसे में इसके बाद नेक्स बात करते हैं कोलोराडो पठार की ये आपका कहां पर है सही उत्राज अमेरिका में ओजार्क पठार ये भी कहां पर है य USA में ग्रीन लेंड पठार, ग्रीन लेंड में है, बोरेमा पठार, यह आपका ब्राजील का है, ब्राजील पठार, आव्यसी बात है, ब्राजील में होगा, पेंटागोनिया पठार की बात करें, अर्जेंटीना और चिली में, तासली पठार की बात करें, कहां पर है आपका, अहगार पठार ये कहां पर है आपका अलजीरिया में अधा मावा पठार ये आपका कैमरून मद अफरीकी कनराज और नाइजीरिया में लोकेटेड है इसके बाद अगला पठार है आपका अभी सीनिया पठार ये कहां पर है आपका इथूपिया में उबांगी पठार की बात कॉंगो में हैं कोराथ पठार थाईलेंड में हैं शान पठार मयामार में हैं तो ये सारे आपको याद रखने हैं यह जो पूरी लिस्ट है बहुत important है examination में आपको hundred percent यहां से देखने को मिल जाएगा तो कि examination में आप देखते हो कि चाहें समीक शादिकारी या फिर उत्तपरदेश PCS वहाँ पर ये जरूर पूछते हैं इस तरीके कि कौन से mountain कहां पर है या फिर कोई plateau है तो ये कहां पर है या फिर वालकेनों की बात करें तो वो कहां पर है इसके बाद आगे बढ़ते हैं बात क करम के सबसे सरल उच्चावच तता अपेक्शाकरत सम्तलवा निम्न भूभाग हैं अत्यदिक निवन ढाल होने के कारण ऐसे शित्रों में नदियों का प्रवाह जो है मन्द पढ़ जाता है जब उसके अंदर कोई वही नहीं है स्लोप नहीं है तो नदियों का प्रवाह है जो उनका फ्लो है वो अविस्सी बात है कैसा हो जागा मन्द हो जागा सिंपल अगर आप समझो कि यह एक मेदान है यहां पर एक नदी बह रही है तो यह हलके हलके ही बहेगी in comparison to this kind of मेदान अगर यहां पर तो यहां पर फ्लो तेज होगा यहां पर कैसा होगा फ्लो हलका हो अच्छा कुछ विशेश प्रकार के मैदान अब ये कौन कौन से हैं पहला है आपका पटल विरूपली मैदान परवत निर्मान के समय जो भू सन्नतियां यानि कि जियो सिंक्लाइन उसके किनारों पर वलन पढ़ने से बीच के भाग अप्रवाहित रह जाते हैं तथा कभी कभ आपका पटल विरूपली मैदान का जो कि आपका कारपेथियन और डिनारिक आल्स परवतों के बीच लोकेटिड है इसके बाद नेक्स आता है आपका संप्राय मैदान जब नदियां अपरदन प्रकिरिया द्वारा अपने आधार तल को प्राथ कर लेती हैं तो संपूर्ण भूभाग एक संप्राय मैदान में बदल जाता है यद पी इसमें कहीं कहीं कुछ कठोर शेल मोनोडाइक के रूप में दिखाई पड़ते हैं इसका एक्जामपल क्या है मिसिसिपी बेसिन का उपरी भाग रूस का मदवर्ती मैदान भारत का अरावली शेत्र इसके बाद न मैदानी भाग है उनकी उत्पती जो है वो हिमानी निर्मित मैदान से ही होई है मतलब पहले यहाँ पर गलेशेर हुआ करता था उसके बाद वहाँ से सरग गया तो उसके बाद जो है जो मैदान बना वो क्या है आपका हिमानी निर्मित मैदान है इसके बाद कास्ट मैदान इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं अब चूना पत्थर ये सबसे important है कि कैसी चटाने होनी चूना पत्थर वाली चूना पत्थर वाले जो चटानी चेतर हैं उसमें जलके प्रभावी अपरदन वा घुलनशीलता से संपूर्ण भुभाग एक समतल मैदान में परिवर्थित हो जाता है यानि कि एक चटान है जो कैसी है चूना पत्थर कि वहाँ पर पानी जब बहना शुरू करेगा तो चूना पत्थर धीरे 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 वो उसके साथ में घुल जाएगा और वहाँ पर वो चट्टानी छेतर पूरा कैसा हो जागा अपका समतल मैदान में कनवर्ड हो जागा इसी को कास्ट मैदान बोला जाता है फिर कास्ट मैदान के रूप में इसका निर्माण होता है इसका एक्जामपल क्या है आपका यूगोसलाविया में एड्रियाटिक सागर के समीब जो कास्ट मैदान है वो इसका एक्जामपल है इसके बाद जब हम अलुवियल प्लेंज की बात करते हैं फिर जलूड मैदान की तो मुझे लगता है आपको 100% इसके बारे में पता होगा अब आव्यस सी बात है नदिया अपने साथ जब डिपॉजिट्स लेके आई हैं वो कैसा होगा आपका फर्टिलिटी उसकी बहुत ज़ादा होगी वो पूरे मैदान पे फैल जाएगा तो उस मैदान की फर्टिलिटी ज़ादा होगी वहाँ पर किर्शी ज़ादा होगी जह का मैदान जो की चाइना में लोकेटेड है नील नदी का मैदान मिस्र में मिसिसिपी का मैदान यूएसे में बोलगा और डेन्यूफ का मैदान ये सारे इसके एक्जामपल हैं इसके बाद आगे बात करें लोस मैदान की तो ऐसे मैदानों का निर्मान पवन द्वारा उडा कर लाए गए बालू रेत आदी के निशेप से होता है तो अभी जो हमने देखा था एलिवियल प्लेंस की या फिर जलोड मैदानों की बात करी तो वहां पर नदियां अपने साथ डिपॉजिट्स लेके आई हैं जब हम लोवस मैदान की बात करें तो इनका निर्माण कैसे होगा कि वाई यू या फिर हवा जो है अपने साथ में बालू और रेत को लेके आएगी और उसको धीरे धीरे एक जगा डिपॉजिट करेगी उससे इनका निर्माण होगा इन मैदानों में परतों का सर्वता अभाव होता है परंतु पारगम्मिता अधिक होती है यानि कि यहां पर अगर पानी डालेंगे तो नीचे तक वो पहुँचेगा ठीक है और इनकी मिटी उपजाओ होती है उत्री चीन तुर्कमेनिस्तान मिसिसिपी आदी जो छेतर हैं यहां पर लोईस मैदान देखने को मिलते हैं इसके बाद आगे बात करते हैं लावा मैदान जैसे ही आप लावा वर्ड सुनते हैं आपको कि लियरली समझने एता है हम जोला मुखी की बात करें कि जोला मुखी वहां पर उद्गार हुआ गा जोला मुखी का उससे लावा निकला होगा वो फैल गया होगा उसकी वज़े से जो छो एक मैदान डिवेलब हुआ वो चाया है एपका ल लावा मेदान तो इस परकार के मैदानों का निर्मार्ट जौला मुखी उद्गार के समय निकलने वाले लावा और अन्र पदार्टों के निश्य प्यानिके डिपॉजिट्स से होता है खनेश पदार्टों की अधिकता की वज़े से ऐसे मैदान बहुत ज़ादा उपजाओ हो इस थलखंड के शुषक और अर्दशुषक भाग हैं अभी तक जो कि हमने मॉंटेंज देख लिए हमने प्लेटियो देख लिए हमने प्लेंज देख लिए अब हम आ गए सीधे कहां पर डेजर्ट पर डेजर्ट की बात करें शुषक होंगे और यह सेमी ड्राइब पार्ट होगा यह इस थलखंड का यानिकी जो मारे लेंड फॉर्म है और यह मुखिता उपोक्ष्ण उच उच दाब शेत्रों में जहां वाईयू उतरती है और तापिय प्रतिलोमन की स्थिती मिलती है वहां पर यह डिवैलप होते हैं महादीपी अविस्थिती या तट से दूरी भी इनकी उत्पत्ती का कारण है ठीक है क्योंकि आंतरिक भागों में बढ़ने पर वर्शा की जो मात्रा है वो कहती हो दी कम होती चली जाएगी धीरे धीरे जैसे हम समुद्र तटों से अंदर की तरफ आते चले जाएंगे तो बारिश की मात्रा कम होती चली जाएगी इसलार एकरण होती लागोंपल कालाहारी पेंटाग॓नियंग और अठाकामा मरस्थली चताई पथरीली और रेतीली परकार कारा के ये सेरियर होती है इसके बाद देखें तो सहारा का जो हमद मरुस्थल है अलजीरिया का रेग और लीबिया मिस्र के जो सेरिर मरुस्थल है सहारा चेतर के जो एर्ग मरुस्थल है ये क्रमशा चटानी पत्रीले और रेतीले मरुस्थल के उधारन है यानि कि हम चत्टानी मरुस्थल की बात करेंगे तो हमद मरुस्थल ये इसका behavior है जो कि located पहां पर आपका सहरा में Algeria का रेग की बात करें छो रेग मरुस्थल है और जो लीबिया और मिसर के सेरे मरुस्थ़ल हैं ये कैसे हैं पत्रीले हैं ठीक है वहीं सहारा छेतर के जो एग मरस्थल है या फिर एर्ग मरस्थल है ये आपके रेतीले मरस्थल के एक्जामपल है इसके बाद फरदर यह लिस्ट काफी इंपोर्टेंट है इसमें हम प्रमुक मरस्थल और उनकी जो स्थिती है उसके बारे में देखेंगे ये दर नाम रखा है इदर स्थिदी दे रखिए सहारा अब यहां पर लीबिया और न्यूबियन मरुस्थल की बात करें तो यह कहां पर लोकेटड है आपके उत्री अफरीका में बार बर्टन सिंपसन गिबसन स्टुवर्ट स्टोनी ग्रेट विक्टोरिया और ग्रेट सेंडी यह जो सार की बात करें मंगोलिया और चाइना में लोकेटड है कालाहारी की बात करें बोस्वाना में तकला माकन की बात करें सी क्यांग प्रांथ जो की चाइना का एक प्रांथ है वहां पर है सुनोरन की बात करें तो यह संयुक तराज अमरीका और मेक्सिको में फैला हुआ है चिली में ये फैला हुआ है इसके बाद काईजल कुम की बात करें उजबेकिस्तान में है दस्त ए लुत की बात करें तो ये आपका पूरवी एरान में है दस्त ए कबीर की बात करें ये दक्षनी एरान में है तो ये जैसे ये आप दस्त देखोगे आपको सौंज में जागा है ये इरान की बात चल लए है जब दस्ते लुत की बात होगी तो पूरवी इरान और दस्ते कबीर की बात करें तो दक्षनी इरान मुजाबे या फिर मुहावे सिंचुरा सियरा निवेदा ये कहां पर हैं आपके संयुक्तरा जमरीका में लोकेटेड डेजर्ट है इसके लावा पेंटागोनिया कहां पर है आपका अरजेंटीना में ठीक है तो यहीं पर आज के इस वाले सेशन को यहां पर एंड करते हैं बाकी अगर आपको ये वाला पीडियेफ चाहिए तो इसके लिए आप टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लेना जो महेश वर्णवाल की बुक है उसके इस वाले पार्ट का पीडियेफ चाहिए तो उसके लिए भी आप जोईन कर सकते हैं हमाई टेलिग्राम चैनल को So thanks for watching अगर ये वीडियो पसंद आया तो subscribe करना मत भूलिएगा इस वीडियो को like करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को share करना मत भूलिएगा So thanks for watching, have a nice tip, bye